राम राम जी सभी किसान भाइयों को, मैं हूँ gagan और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel Mr. Farmer gagan. तो चलिए जो है आज का वीडियो जो है शुरू करते हैं। तो आज जो है मैं अपनी एक छोटी सी जो है दिनचर्या को जो है आपको दिखाने वाला हूँ। तो जैसा कि जो है मैं अपने ट्रैक्टर को लेकर सुबह से ही अपने खेत की ओर निकल चुका हूँ। क्यों निकला हूँ, कैसे निकला हूँ, आपको आगे वीडियो में पता चल जाएगा। तो तब तक जो है आपको जो है एक छोटी सी जानकारी मैं दे देता हूँ। इस वर्ष जो है ग्रीष्मकालीन धान की जो फसल है सभी क्षेत्रों में लगभग कटिंग हो चुकी है एवं जो है किसान जो है इस साल जो है फसल से बहुत ही संतुष्ट है क्योंकि पैदावार अच्छा हुआ है एवं जो है किसान को अपने जो है धान का रेट भी अच्छा प्राप्त हुआ है, मार्केट रेट। और धान कटिंग में जो है कई समस्याएँ पिछले वर्ष जो उत्पन्न हुई थी, बारिश हो गई थी, इस वर्ष जो है अच्छा खासा निपट चुका है। तो हम जो है अपने खेत आ चुके हैं, अपने जो है खेती पे जो कार्य में लगाए गए जो पाइप थे, हम जो है एक जगह से दूसरे जगह पानी पहुंचाने में, आप जान जान ही रहे हैं कि इस वर्ष जो है 2022-23 में ग्रीष्मकालीन जो अपनी धान की फसल लगी हुई है उस पे जो है पानी का बहुत ही ज़्यादा समस्या उत्पन्न हुआ था छत्तीसगढ़ में। तो छत्तीसगढ़ में पानी का समस्या उत्पन्न होने के कारण जो है किसान जो है अपने कई जुगाड़ से इधर करके उधर करके पानी का कई तरीके से जो है जुगाड़ करके अपना फसल को बचाए हैं। तो हम भी जो है अपने फसल को बचाने के लिए बहुत सारे जो है स्प्रिंकलर पाइप जो है 20 फीट का जो पाइप होता है अपना दो इंच ढाई इंच का जो पाइप होता है उसको लगा के अपने पंप से एक जगह से दूसरे जगह पे पानी पहुंचाए हुए थे। तो वहाँ पे जो है अपना पाइप जो है सारा बिखरा पड़ा था। तो बिखरा पड़ा था तो हम क्या किए, अपने ट्रैक्टर लेके निकल चुके और जो है हमने खेत पे अपने प्लॉट के जितने भी प्लॉट है अपने उसके बीच में जो है एक मकान बना के रखा है अपने खाद वगैरह पाइप वगैरह रखने के लिए। तो वहाँ हम जो है सारे जो है पाइप को एकत्रित करके रखने जा रहे हैं। तो हम किस तरीके से रख रहे हैं, किस तरीके से जो है उठा रहे हैं पाइप को और किस तरीके से जो है लगाए थे, सारा इस वीडियो के माध्यम से आपको दिखाने वाला हूँ। तो जो है अपना जो है पाइप जो है जितने मेड़ है दिख रहे हैं सारे मेड़ पे जो है पाइप बिखरा पड़ा है। तो अपने जो है साथ में जो लेबर गए थे वो जो है अपने पाइप को निकाल रहे हैं। निकालने के बाद जो है हम ट्रैक्टर पे उसको लोड करेंगे। लोड करने के बाद जो है लोड करने के बाद अपने जो है मकान के पास ले जाके उसको छोड़ के मकान के अंदर में डाल देंगे। क्यों? क्योंकि यदि कोई भी किसान, लगभग सभी किसान का जो है धान कटिंग हो चुका है, कोई एक किसान भी अपना अगर प्लॉट को आग लगाता है तो ये गर्मी में ऐसा है, आप खुद जान रहे हैं कितना गर्म है, कितना जो है हवाएँ इसमें शाम को चल रही हैं। तो यदि कोई किसान अगर अपने खेत को, प्लॉट को जो है आग लगा देता है तो सभी तरफ जो है आग फैल जाएगा। फैलने से जो है जैसा कि अगर हमारा ये पाइप अगर खेत में पड़ा रहता तो ये पाइप जो है जल कर राख हो जाता, तो हमको जो है काफ़ी नुकसान का सामना करना पड़ता। सभी किसान जो है अपने पाइप को, अपने पंप को, अपने जो वायर को खेत में जो छूटा हुआ है, क्योंकि धान कटिंग के बाद जो है किसान थोड़ा सा जो है संतुष्ट हो जाता है कि हम जो है अपना धान कटिंग कर चुके हैं। ये सब चीज़ के बारे में जो है थोड़ा सा ध्यान नहीं देता है क्योंकि गर्मी का काफ़ी ज़्यादा है, किसान को भी गर्मी लगती है। जैसा कि आप जान रहे हैं कि गर्मी के कारण जो सभी परेशान है तो किसान भी बेचारा जो है परेशान है गर्मी से। तो गर्मी के कारण जो है लापरवाह हो जाता है किसान। तो किसान ऐसा ना करे, अपने जो है इम्प्लीमेंट है, अपने जो है पंप है, अपने स्टार्टर है, अपने पाइप है, जो भी चीज़ अपना जो है खेत पे बिखरा पड़ा है, वो सारे चीज़ों को जो है एकत्रित कर जो है अच्छे सुरक्षित जगह पे रखने के बाद जो है देख सकते हैं जो है हम अपने पाइप को जो है ट्रॉली पे लोड कर चुके हैं सारे पाइप को और जो है पाइप को पीछे से अच्छे से बाँध रहे हैं क्योंकि रास्ते पे जो है ये गिरे ना, इसको गिर, गिर यदि ये पाइप गिर जाता है तो फिर से हमें इसको उठाना पड़ेगा। तो एक बार में ही जो इसको जो है सारा जो काम है इसका जो है सही से कर देते हैं। तो इसको जो है बांधने के बाद जो है हम इसको अपने जो है आगे वीडियो में आपको दिखाएँगे कि हम कहाँ पे मकान बना के रखें सामान वगैरह एकत्रित करने के लिए। जैसे कि वहाँ पे हमारे बरसात में यदि हम जो है धान की खेती करते हैं तो वहाँ पे जो है हम खाद वगैरह जो है ला के रख दिए रहते हैं ताकि हमको जो है दूर से खाद उठाकर लाना ना पड़े। तो आप भी ऐसा छोटा मोटा जो है यदि यदि बड़ा, बड़े रूप में जो है खेती करते हैं, रोड से जो है आपका प्लॉट जो है अंदर पे है तो ऐसा जो है मकान छोटा सा बना के रखे जिस पे जो है आप अपना जो सामान है उसको एकत्रित करके रखे। तो हम जो है अपने सारे पंप का तीन चार जितने भी पंप जो है अपने चल रहे थे, सारे पंप का जो है वायर जो है कलेक्ट कर चुके हैं, एकत्रित कर चुके हैं। एवं जो है वहाँ पे जहाँ पे स्टार्टर लगा हुआ था, सारे स्टार्टर को जो है निकाल के हम अपने जहाँ पे अब मकान बना के रखे हैं, वहाँ पे जो है रख दिए हैं। बाकी आया अभी पाइप की बारी तो पाइप भी हमने सारा लोड कर चुका है ट्रैक्टर पे। लोड करने के बाद जो है हम निकल रहे हैं अपने मकान की ओर और, मकान पे पहुँच के जो है सारा पाइप जो है गिरा के उसको जो है मकान के अंदर रख देंगे ताकि फिर से हम इसका जो है उपयोग अच्छे से कर सकें। क्योंकि हम जो है ये सामान लगाए हैं लगाए हैं, लगाने के बाद जो है इसको जो है निकाल के अच्छे से सुरक्षित जगह पे रखना भी हमारा ही काम है। तो हम इसको जो है अच्छे से निकाल के रख रहे हैं।